Hello everyone, hope you all are doing good. तो हम प्रिपरेशन जैसे कि सीटेट की हमारी हो गई है और अब हम करेंगे PSTET की तैयारी। तो PSTET में जो लास्ट ईयर पेपर हुआ था साइंस का, तो ये पेपर मैंने भी दिया था और ये question paper मेरे पास था, जिस वजह से मैं आपके साथ पहले ये question paper डिस्कस करना चाहूँगी ताकि आपको पता लगे कि साइंस में से क्वेश्चन आते कैसे हैं। और कल से हम कंटेंट स्टार्ट करेंगे, मतलब कंटेंट वाइज मैं आपको जो जो कंटेंट है उससे रिलेटेड हर टॉपिक एक्सप्लेन करूँगी ताकि PSTET की नोटिफिकेशन आने तक आपका सारा प्रिपेयर हो जाए अच्छे से। तो पहले क्वेश्चन करते हैं हम स्टार्ट, जो आया था पिछली बार कि magnetic field lines always form. तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आप सबको पता है क्या होती है, ठीक है जी। तो वो कहाँ से कहाँ फ्लो करती है? क्या वो positive charge lines and negative charge lines होती हैं? नो, ये एलिमेंट्री लूप भी नहीं होती, ये इलेक्ट्रिक मोनोपोल भी नहीं होती। मोनोपोल मीन्स एक पोल की बात की गई है, बट ये हमेशा क्लोज्ड लूप होती हैं। मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऑलवेज क्या होती हैं? क्लोज्ड लूप होती हैं। आप सबको पता है पॉजिटिव चार्ज होता है और नेगेटिव चार्ज होता है और वो एक क्लोज्ड लूप फॉर्म करते हैं, ठीक है जी। तो इसका आंसर है डी ऑप्शन। तो सेकंड क्वेश्चन की तरफ आते हैं। The natural sources on which mankind is dependent are not provided by the sphere. कौन से ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज हैं जिस पे मैनकाइंड डिपेंडेंट है बट वो स्फीयर हमें नहीं देती, इनमें से कौन सी चीज़ है? ठीक है, एटमॉस्फेयर पे डिपेंडेंट है, बायोस्फीयर पे भी डिपेंडेंट है और हाइड्रोस्फीयर वाटर पे भी डिपेंडेंट है, बट आयोनाइजफेयर पे डिपेंडेंट नहीं है। तो इसका ऑप्शन है D option. Next third question की तरफ आते हैं। Land is the most important resource for, जो लैंड है, एरिया होता है, वो किस किस के लिए ज़रूरी होता है? देखो वो फूड प्रोडक्शन के लिए भी ज़रूरी है, आपने एग्रीकल्चर वगैरह का काम करना होता है, एनिमल्स के लिए भी ज़रूरी है और ह्यूमंस के लिए भी ज़रूरी है। तो इसका सीधा सा आंसर है D option, all of these, क्योंकि लैंड तो सबके लिए ज़रूरी होता है। Next come fourth question, which of the following is considered as aquatic ecosystem. इसमें से एक्वाटिक इकोसिस्टम किसको बोला गया है? तो इसका सीधा सा आंसर है वेटलैंड को बोला जाता है aquatic ecosystem. Now comes with the next question. जब करंट फ्लो कर रहा है, आई हमारे पास करंट है, ठीक है जी, और उसकी जो फ्लोइंग पोटेंशियल डिफरेंस क्या है, वी है, ठीक है जी। Difference between the ends of the conductor, तो ओम्स लॉ क्या कहता है? ओम्स लॉ आप सबको पता है, अभी तक तो बहुत ईजीएस्ट कंसेप्ट है ओम्स लॉ का, जिसको हम क्या कहते हैं, V equal to I R. ये तो सब हर बच्चे को पता है, V equal to I R Ohm's law होता है, ठीक है जी। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। During lightning in the sky, कि मतलब जब लाइटनिंग होती है स्काई में, ठीक है जी, बहुत ज़्यादा बादल गरज रहे हैं, बिजली आती है, तो जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक करंट है वो जनरेट कहाँ से हो रहे हैं? सोलर टेरेस्ट्रियल इंटरेक्शन से। कहाँ पे होते हैं वो? मैग्नेट की भी बात आ रही है, लाइटनिंग की बात हो रही है, तो वो आयोनोस्फीयर एंड मैग्नेटोस्फीयर से आते हैं। Now comes the next question.
A compass needle suffers a deflection, कि एक कंपास है उसकी जो नीडल है नॉर्थ साउथ आप सबको पता है, ईस्ट वेस्ट, और ये नीडल है जो डिफ्लेक्शन शो करती है, ठीक है जी। जब उसको वायर के पास रखा जिसमें करंट है, तो ये फिनोमेना किस चीज़ को एक्सप्लेन कर रहा है? इलेक्ट्रिक एंड मैग्नेटिक फिनोमेना को ये एक्सप्लेन कर रहा है। सीधी सी बात है, काइनेटिक की बात तो हुई नहीं है क्योंकि काइनेटिक मूवमेंट की बात होती है। बायोटिक और नॉन बायोटिक की बात नहीं हुई, बायोटिक और मैग्नेटिक की बात नहीं हुई, क्योंकि बायोटिक तो लिविंग एंड नॉन लिविंग में आ जाते हैं ना, नॉन बायोटिक। तो हुआ क्या, ये इलेक्ट्रिक करंट था और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी थी कंपास की, क्योंकि कंपास मैग्नेटिक प्रॉपर्टी से चलता है। तो क्या हुआ, ये electric and magnetic phenomena. Actual में क्वेश्चंस होते बहुत ईजी हैं, बट कई बार हम ऑप्शंस में ही कंफ्यूज हो जाते हैं। Now comes with the iodine needed for the synthesis of hormone. Hormone की सिंथेसिस के लिए आयोडीन चाहिए, उसको हम क्या बोलते हैं, थायरोक्सिन, ठीक है जी। Now comes up the next, bed bug is. Bed bug क्या है? बेड बग एक्चुअली, कॉकरोच की तरह होता है, एक जो आपके ब्लड, ब्लड की स्मेल से मतलब भागा चला आता है आपके पास, उसको हम बोलते हैं पैरासाइट। तो बेड बग क्या है, एक पैरासाइट है। Next comes the lotus is an example of. तो लोटस किसका एग्जाम्पल है? वाटर से रिलेटेड होगा, जो वाटर के ऊपर प्लांट होता है, ठीक है जी। मतलब लोटस क्या पानी के ऊपर तैरता है, उसको हम क्या बोलते हैं, हाइड्रोफाइट्स बोलते हैं। Now comes up with the next question, plastic क्या है? प्लास्टिक आप सबको पता है इंसुलेटर है, क्योंकि प्लास्टिक में से कभी भी करंट पास नहीं होता। जबकि देखो कंडक्टर हो गया, इसमें करंट पास होता है, कन्वेक्टर में भी, कैपेसिटर में भी, बट इंसुलेटर में, अ, मतलब जो प्लास्टिक है वो क्या है, इंसुलेटर है, जिसमें करंट पास नहीं होता। Now comes up with the next question, the number of species of plants and animals that are present in the region constitutes. तो उन्होंने पूछा कि कितने नंबर ऑफ स्पीसीज एनिमल्स के और प्लांट्स के एक ही रीजन में रहते हो तो उसको क्या बोलते हैं? देखो बायोडाइवर्सिटी नहीं बोलेंगे, ये ऑप्शन एक्चुअल मुझसे भी गलत हो गया था, बायोडाइवर्सिटी नहीं बोलेंगे। बायोडाइवर्सिटी तो देखो ह्यूमंस में भी आते हैं, बट इन्होंने सिर्फ प्लांट्स और एनिमल्स की बात की है, जिसको हम इकोसिस्टम डाइवर्सिटी बोलते हैं। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। Now comes the next, sound is measured in, in a unit called. Sound की यूनिट कौन सी होती है आप सबको पता है, ये तो डेसिमल होती है, ये तो हर बच्चे को पता है। Now comes the next, environmental ethics. Environmental ethics आप सबको पता होगा कि कैसे हमने इन्वायरमेंट में रहना है, कैसे उसको प्रोटेक्ट करना है, ठीक है जी। तो कौन से जो इश्यूज हैं जो इससे रिलेटेड होते हैं जिससे इन्वायरमेंटल एथिक डील करता है? इन्वायरमेंटल एथिक्स हमें क्या सिखाते हैं? How we help to pollute the resource, pollution करना कभी नहीं सिखाते। How to, how we help to make the resources, ये भी सही है। How we help to destroy the resources, no, ये गलत है। How we utilize and distribute the resources, कि कैसे हम उसका सही यूज़ कर सके रिसोर्सेज का जो हमें मिलते हैं, ठीक है। तो इन्वायरमेंटल एथिक्स यही तो अच्छी चीज़ सिखाते हैं हमें कि कैसे हमने इन्वायरमेंट की चीज़ों को यूज़ करना है और अच्छे से बचा के रखना है।
Now comes up the fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin कौन से होते हैं? इसमें दो ऑप्शन थे एक्चुअल में, कोई भी आप टिक कर लो, ए या के, ठीक है। अगर नहीं याद हो रहा है इसको याद कर लो, फैट सॉल्युबल के ई डी ए, कीड़ा के नाम से याद कर लो, ये सारे क्या हैं, फैट सॉल्युबल है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। फैट सॉल्युबल कौन से हैं? के E D A, vitamin K E D A, याद कर लो कीड़ा के नाम से, तो आपको याद हो जाएगा ए और के फैट सॉल्युबल है। Now comes up with the next question, कौन सा मिनरल है जिसको ज़रूरत है हीमोग्लोबिन में इन ब्लड? ठीक है जी, आपने क्या करना है, आपको हीमोग्लोबिन चाहिए ब्लड में, तो कौन सा विटामिन है, मिनरल है जो काम आता है, तो वो होता है आयरन। कैल्शियम नहीं होता, आयोडीन नहीं होता, फॉस्फोरस नहीं होता, वो आयरन होता है। Now comes portfolio is the tool use to measure. Portfolio आप सबको पता है कि बच्चे की प्रोग्रेस को देखने में हेल्प करता है पोर्टफोलियो, ठीक है जी। तो पोर्टफोलियो सीधी सी बात है, growth of the plant, plant की बात नहीं हुई, श्रब की बात नहीं हुई, एनिमल की बात नहीं हुई, पोर्टफोलियो हमेशा बच्चे की ग्रोथ चेक करने के लिए टीचर यूज़ करता है, ठीक है जी, तो उसको पोर्टफोलियो बोलते हैं। Now comes with the next question, rating scale is a behaviour measurement is use to evaluate. Rating scale किस चीज़ के काम आता है? पर्सनैलिटी कैरेक्टरिस्टिक्स बच्चे की, इंटेलेक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स, फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स या नन ऑफ दीज। देखो रेटिंग देनी है अपने बच्चों को कि किस अकॉर्डिंग वो पढ़ रहे हैं, उसकी पर्सनैलिटी देख के थोड़ी दोगे आप, उसके इंटेलेक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स, उसके माइंड को देखकर आप उसको रेटिंग करोगे, रेट करोगे, ठीक है जी। अब next comes black board is a, black board क्या है? ब्लैक बोर्ड एक प्रोजेक्टिंग एड है, नॉन प्रोजेक्टिंग टीचिंग एड है, या दोनों है, या कोई भी नहीं है। देखो जो ब्लैक बोर्ड है वो एज अ प्रोजेक्टर तो काम नहीं करता। प्रोजेक्टर कौन सा होता है जहाँ पे आपको इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, पर जो ब्लैक बोर्ड है वो कभी भी प्रोजेक्टेड नहीं होता, वो नॉन प्रोजेक्टेड होता है, ठीक है जी। Now comes the next, psychomotor domain of learning is associated with. Psychomotor आप सबको पता है आपकी मोटर डेवलपमेंट से, साइको मतलब आपकी माइंड से रिलेटेड होता है, तो वो सारी किस चीज़ को देखती हैं, आपकी मोटर स्किल्स को, तो स्किल्स की बात आई है यहाँ पे, ठीक है जी। Now comes up the next, mulching is the process to protect the soil from erosion by. Mulching एक ऐसा प्रोसेस होता है जहाँ पे क्या हम क्या करते हैं, जो सॉइल की अपर लेयर होती है ना उसको हम अच्छे से कवर कर देते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है जी। तो मल्चिंग क्या हुआ, ग्रोइंग मोर ट्रीज तो नहीं होगा क्योंकि ये अफॉरेस्टेशन में आ जाता है, ठीक है। कंटोर शेप्ड स्लोप्स भी नहीं होगा, पैरेलल यूनिफॉर्म स्ट्राइप्स भी नहीं होगा, covering of the upper layer of the soil by the sheet, ठीक है जी। Now comes the next, if the aim of scientific knowledge, scientific knowledge मतलब साइंस से related knowledge can be considered to be realized if pupils, मतलब कि जो एम है मेन साइंस पढ़ने का, साइंटिफिक नॉलेज होने का, तो उसको हम प्यूपल्स में क्या कहेंगे, if pupils कब बोलेंगे कि एक प्यूपिल को साइंटिफिक नॉलेज है? जब वो आइडेंटिफाई और प्रिडिक्ट कर पाए साइंटिफिक फैक्ट्स हो? नो, वो एक प्यूपिल है, साइंटिस्ट नहीं है कोई। डिस्क्रिमिनेट कर पाए और डिफ्रेंशिएट कर पाए? नो। रिकॉल और रिकॉग्नाइज तो कभी भी नहीं आता, आप सबको पता है, ठीक है जी। तो एक्सप्लेन कर पाए साइंटिफिक फैक्ट्स को, ये अच्छी चीज़ है। देखो बच्चे को समझ आएगा तब भी वो एक्सप्लेन करेगा, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, explain and comprehended the scientific facts. Now comes the next, to satisfy the inner urge of curiosity the science student. देखो कोई साइंस स्टूडेंट है, उसको मतलब बहुत अर्ज है, क्यूरोसिटी है किसी चीज़ को जानने की, उसको उसने कोई कंसेप्ट समझना है, तो वो साइंस स्टूडेंट क्या करेगा? लिटरेचर पढ़ेगा? नहीं, टेक्स्ट बुक को इंपॉर्टेंस नहीं देनी इतनी, ठीक है, बाहरली चीज़ों से रिलेट करना है। Visit the places of entertainment? No. Actively participate in science club? No. Collect world wide knowledge, ये सही हो सकता है। देखो नॉलेज कलेक्ट करेंगे तभी होगा, क्योंकि साइंस क्लब अगर आप ज्वाइन भी कर लो, ज़रूरी थोड़ी है कि जो फैक्ट आपको चाहिए वही आपको साइंस क्लब में मिले, नो। तो collect the world wide, world wide language information, देखो कलेक्ट करेगा तो वो ज़्यादा एक्टिव रहेगा, खुद से कलेक्ट करेगा एक एक इन्फॉर्मेशन, तो उसको समझ आता रहेगा। Now comes up with the next question, in artificial cloud formation, हमने आर्टिफिशियली क्लाउड फॉर्म करना है। Rainfall can be increase by adding the ice crystals of silver iodide to cold water. जो रेनफॉल है उसको कैसे बढ़ा सकते हैं? आइस क्रिस्टल्स को ऐड करके of silver iodide to cold clouds. तो ये मोड ऑफ रेनफॉल को हम क्या बोलते हैं? इसको हम ट्रांसफर मोड और हाइग्रोस्कोप मोड बोलते हैं। ये दोनों ही ऑप्शन सही है, तो दोनों में से अगर आपने एक भी टिक लगाएगा तो वो भी सही हो जाएगा, ठीक है जी। Now comes up with the next question, pedagogy से रिलेटेड क्वेश्चन है। Science is objective in nature, ये हमें पता है कि साइंस क्या है, ऑब्जेक्टिव इन नेचर है। तो इसका मतलब क्या हुआ? ऑब्जेक्टिव मतलब आप सबको पता है, जिसको हम टेस्ट कर पाएँ, वेरीफाई कर पाएँ, तभी तो आपको पता लगेगा। तो सीधा सा आंसर है, देखो सारों, सारे में आया हुआ non testable, non verifiable, non testable. तो ये क्या होती है, जिसको हम टेस्ट कर पाएँ और वेरीफाई कर पाएँ। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Now comes up with the next question, science as a process. Science एक ऐसा प्रोसेस है जो कवर करता है मेथड्स को by which facts are establish, जिससे फैक्ट्स हमें मिलते हैं। देखो रिलेशन, कंटैक्ट और इमोशन की बात नहीं हुई यहाँ पे, यहाँ पे फैक्ट्स की बात होती है साइंस से। साइंस कभी भी इमोशंस वगैरह से रिलेटेड नहीं होता, ठीक है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें ध्यान में रखो, सीधा सा ऑप्शन आपके सामने होता है, कई बार आप इसमें ही कंफ्यूज हो जाते हो। Now comes up the next question, an aim is a foreseen and that gives direction to the activity and motivates behavior. आपकी बिहेवियर की मोटिवेशन की बात किसने की है? जॉन ड्यूई ने की है, ठीक है जी। तो इसका आंसर है John Dewey. Now comes up the next question, with the development of human civilization, जैसे जैसे ह्यूमन सिविलाइजेशन बढ़ रही है, biosphere transformed into humans dominated environment, इसको हम बोलते हैं नूस्फेयर। क्या कौन सा बोलते हैं? नूस्फेयर। देखो बायोस्फीयर, लिथोस्फीयर, मीजोस्फीयर, इसमें कोई ऐसी बात नहीं हुई सिविलाइजेशन की, तो बायोस्फीयर को हम किस चीज़ में ट्रांसफ़र करते हैं? नूस्फेयर में।
Now comes up the second last question on the basis of nature. Nature से रिलेटेड कौन सी इसमें नेचुरल रिसोर्स नहीं है? देखो इनऑर्गेनिक रिसोर्सेज होते हैं, ऑर्गेनिक रिसोर्सेज होते हैं और मिक्स्ड रिसोर्सेज भी होते हैं, बट नेचुरल नेशनल रिसोर्सेज तो आपने कभी तक नहीं सुना, ठीक है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। Now comes up last question, बहुत ईजीएस्ट क्वेश्चन है। वुड क्या है? वुड हमें सबको पता है कि रेन्यूएबल रिसोर्स है, तो सीधा सा ऑप्शन है renewable resource. I hope today's video is useful for you. Thank you very much and please don't forget to like and subscribe my channel. कल से मैं आपको कंटेंट बेस्ड स्टार्ट करवा दूंगी, थोड़े-थोड़े कंटेंट्स एक-एक टॉपिक को लेकर। तो thank you very much once again. और अगर आपको कोई भी और टॉपिक चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। Thank you very much.